Hello students, welcome to PVR study. बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि शाम को सात बजे आप हाई स्कूल की मैथ पढ़ते हो, कक्षा दस की। एक्सरसाइज 13.1 चल रहा है, इसमें टोटल नौ क्वेश्चन है और छठा क्वेश्चन मैं बताने जा रहा हूँ। ईमानदारी से देखिएगा, अब तक चार क्वेश्चन हो चुका है, पांचवा बिल्कुल सेम पिछले की तरह है, उसको आप होमवर्क कर लेंगे और छठा मैं बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर छठवां देखते हैं, ध्यान दीजिए। कह रहा है कि दवा का एक कैप्सूल एक बेलन के आकार का है। दवाई खाए हो सभी, कैप्सूल जानते हो नहीं जानते हो तो किसी मेडिकल स्टोर पर चले जाना और कह देना चाचा मुझे एक कैप्सूल दिखा दो, समझ रहे हो, देख लेना और कमेंट करके बताना आप कैप्सूल देखे हो ना। चलो आ, कैप्सूल क्या है, बेलन के आकार का है, जिसके दोनों सिरों पर एक अर्धगोला लगा है। भाई कोई भी चीज अगर बेलनाकार है, जैसे मान लो ये स्याही हो गई, इधर ये क्या बेलनाकार है ना एकदम, तो इधर एक गोला के टाइप का लगा है कि नहीं, अर्धगोला। अगर काटोगे तो अर्धगोला बनेगा ना, बनेगा ना। कोई भी डिब्बी है काट लो नीचे तो क्या होता है, गोला गोला बन जाता है ना, अर्धगोला जैसे। वैसे दोनों तरफ क्या है, अर्धगोला लगा है। कैप्सूल की टोटल लंबाई 14 एम एम है और इसकी जो ये रेडियस है वो 5 एम एम है। आपको देखो फिगर में दिख रहा है, दिख रहा है ना। इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब सी एस ए आपको फाइंड करना है, कर्व सरफेस एरिया आपको फाइंड करनी है। देखो बाबू पहले तो मतलब समझ लो तुम टोटल, बाद में कुछ भी कर सकते हो। ये कैप्सूल है ना, ये तीन भाग में बटा है। कैसे? अ, देखो मैं तुम्हें बना के दिखा देता हूँ, जरा नजर से देखो प्यार से। ये तीन भाग में बटा है कैप्सूल, ठीक है भैया। ये कैप्सूल है बना रहे हो कुछ और बना रहे हो? बहुत बड़ा वाला कैप्सूल बना रहा हूँ, गैया वाला है ना, टेढ़ा बन रहा है, रुको बना देता हूँ। देखो यहाँ पे थोड़ा समझना, टाइम लग जाता बनाने में। ये पहले इतना देखो तुम, केवल इतना, केवल इतना देखो, इतना। ये क्या एक बेलन है कि नहीं बोलो? एक बेलन के आकार का है इतना कि नहीं है ना, इतना बेलन के आकार का? पहले इतना समझो। हम्म, ये बीच वाला भाग है, ये क्या है, बेलन के आकार का, सिलेंडर का। लेकिन कैप्सूल ऐसे तो होता नहीं है कि ऐसे काट दो उसको लकड़ी जैसे, वो थोड़ा ऐसा होता है चाचा, देखो ऐसे ऐसे होता है, थोड़ा थोड़ा ऐसे चौड़ी आया रहता है, ये ऐसे कैप्सूल ऐसे होता है ना, देखे हो ना, तो समझो इसमें सिर्फ और सिर्फ समझ लो बस, ऐसे ऐसे होता है ना। यानी जो ये चीज है, ये अगर इसको ऐसे काट लें तो इधर एक अर्धगोला लगा है, इधर भी एक अर्धगोला लगा है, समझ रहे हो ना, समझने की कोशिश करो। बीच में क्या है, एक सिलेंडर के आकार का है, तो क्या तीन पार्ट बनाना, तो क्या करोगे, सिलेंडर का सीएसए निकालोगे, कर्व सरफेस एरिया, और प्लस दो अर्धगोलों का कर्व सरफेस एरिया, फाइनल में आपका पूरा कंप्लीट पृष्ठीय क्षेत्रफल आ जाएगा कैप्सूल का। समझ गए ना? अगर समझ गए तो बहुत आसान है। चलो लिखो, लिखो, आ, कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर Curve surface area of capsule equal, यही तो मैं लिखवा रहा था, लिख लो फट से जल्दी से, टाइम वेस्ट ना हो। जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं परेशान बिल्कुल ना रहे बेटा, class खत्म हो जाएगी तब मैं कमेंट देखूँगा लास्ट में, ठीक है। चलो आ, ये हो गया कंप्लीट जो लिखना था, लिखने वाली बात रोक के लिखना चाहिए, ओके। बेलनाकार भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब सी एस ए ऑफ सिलेंडर, आप सबको बहुत अच्छे से पता है, मैं समझाया हूं कि टू पाई आर एच होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है, बहुत अच्छे से बताया हूं। प्लस दोनों किनारों पर लगे अर्धगोलों का क्षेत्रफल, यानी टू हेमीस्फेयर का जो कर्व सरफेस एरिया होगा उसका फार्मूला आप लगा दोगे, सिंपल है। टू पाई आर स्क्वायर होता है ना एक का, अर्धगोले का क्षेत्रफल टू पाई आर स्क्वायर होता है ना, चूंकि दो है दोनों किनारों पे लगा है इसलिए दो बार लगेगा, ठीक है भैया। इसमें कॉमन ले लो चाचा लोग, अब तो टू पाई आर कॉमन ले लोगे, इसमें एच बचेगा, इसमें एक आर बचेगा, इसमें भी आर बचेगा, है ना। अब देखो मेन पॉइंट का है, देखो देखो भाई देखो, आ, ये टोटल फाइव है, याद रखना, ये टोटल क्या फाइव एम एम है, हाँ समझ रहे हो ना। और इसकी रेडियस क्या हो जाएगी फिर बीच से अगर इनको ऐसे करोगे तो 2.5 ना, यहाँ समझाने के लिए लिख रहा हूँ, 2.5 होगा ना ये रेडियस जो मैंने खींचा, ये इतना यानी ढाई होगा। और एक चीज और समझो, ये भैया टोटल 14 है बाबू, कितना है टोटल 14 एम एम है। हम्म तो जरा एक मिनट ये बताओ मुझे, हम्म, ये भी आपका 2.5 है, ये इतना, ये एक मिनट देखो, ये जो लाइन में खींचा हूं इतनी जितनी आपको दिख रही है 2.5 है, यानी ये लाइन 2.5 है, ये ये लाइन क्या है 2.5, इसको यहाँ दिखा दे रहा हूं ये, ठीक है, समझ रहे हो, ये लाइन कितना 2.5 है। तो बाबू एक चीज समझो, जो आपका रेडियस है, ओ सॉरी सिलेंडर है, सिलेंडर की जो रेडियस है यानी जो आपको यहाँ पहले रखना है वो कितना है, बोलो कितना है भाई, सीधी सी बात है ढाई है ना, सिलेंडर का रेडियस ढाई है ना। रेडियस कैसे निकालते हो, एक मिनट यहाँ देख लो छोटा सा, मान लो ये सिलेंडर है, मान लो ये सिलेंडर है, है ना चाचा, इसका रेडियस कैसे निकालते हो, इसका व्यास जितना होता है, ये ये जितना होता है व्यास होता है ना, होता है ना। मान लो अगर ये पांच है एम एम, तो भैया रेडियस क्या होगा बाबुआ, ये यहीं से आधा करोगे ना, यहीं से आधा करोगे ना, यानी ढाई होगा ना, होगा ना। तो वैसे इसमें क्या है, ये अगर पांच एम एम है तो सिलेंडर का रेडियस कितना होगा, ढाई होगा। तो यहाँ पे रख दो, दो गुणा ये बाईस बटा सात गुणा आर का मान कितना टू पॉइंट फाइव, ये सिलेंडर का रेडियस है, याद रखना। हम्म ये एच किसका है, एच भी सिलेंडर का ही है, क्यों एच मतलब समझ रहे हो, हाइट, हाइट किसका, सिलेंडर का ना, हाँ सिलेंडर की कितनी हाइट है, मतलब इसकी ऊंचाई कितनी है, अगर इसको ऐसे खड़ा कर लो, भाई सीधी सी बात है, देखो टोटल पाँच चौदह है, टोटल फोर्टीन है, लेकिन इसमें दो हेमी स्पेयर निकल रहे हैं किनारों पर, किनारों पर दो अर्धगोले निकल जा रहे हैं जिनकी लेंथ ढाई ढाई एम एम है। तो चाचा हो ढाई एम एम इधर निकल जाएगा ये, और ढाई एम एम इधर भी ये निकल जाएगा इतना, ये इतना इतना, समझ रहे हो? तो ढाई ढाई पांच एम एम कम हो जाएगा इसमें से। तो ये टोटल अगर आप सिर्फ सिलेंडर का निकालोगे, इसको समझने के लिए लिखा था बस, अगर इतना निकालोगे सिर्फ और सिर्फ इतना निकालोगे तो नौ एम एम बचेगा। बोलो समझ पाए कि नहीं? ढाई एम एम इधर निकल गया, ढाई इधर निकल गया, तो बीच में नौ बचा है ना। तो एच का मान कितना हो जाएगा बाबू? नौ, और प्लस ये आर, आर मतलब किसका? आर मतलब किसका आर भाई? हेमीस्फेयर का रेडियस, अर्धगोलों का, तो ढाई तो उसका भी है ना, किनारे पे लगे जो अर्धगोले हैं उनका भी तो ढाई है रेडियस। बस हल कर लो, बहुत आसान है, सवाल में कुछ भी नहीं, एकदम हलवा है, क्यों है ना। चलो आ, देखो बहुत सिंपल है बबुआ, देखो देखो बहुत बहुत मजेदार है, एकदम लड्डू है एकदम। देखो कैसे, एक सेकंड रुको, नीचे दिख रहा है ना, इनको हटाओ, एडवांस में आ गए छिकाने। चलो अब देखो ये two into twenty two upon seven into two point five, ए भाई रुक के, ये नौ पाँच चौदह हो जाएगा ना, अरे ढाई ढाई पाँच और नौ चौदह, फोर्टीन, आसान है ना। सात से काट दो, सात दूना चौदह, दो का ढाई में गुणा करोगे पांच हो जाएगा, कितना हो जाएगा पांच ना। तो यहाँ पे अगर लाके हल कर लो भाई साहब तो बाईस दूना चौवालीस, ये फोर्टी फोर इंटू पांच बराबर कितना हो जाएगा दो सौ बीस एम एम स्क्वायर। चूंकि एम एम में इकाई चल रही थी हर जगह, बात पक्की। ये आ गया कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी curve surface area of capsule equal to hundred twenty M M square. Question complete हुआ। अगला क्वेश्चन देखेंगे बच्चों। अब आज के लिए इतना ही, class आप लोग बहुत बड़ी देखते नहीं हो फिलहाल। अगला क्वेश्चन अगली class में। बहुत बहुत thank you. अपने कोई विचार होंगे कमेंट करके बताइएगा, और मुझे ये कमेंट जरूर करके बताना कि आप कितने घंटे पढ़ना चाहते हो, एक घंटे, चालीस मिनट, दो घंटे, तीन घंटे, कितने, बताना जरूर, क्योंकि आप लोग बड़ी class नहीं देखते हो। अगर आप बताओगे तो मैं बड़ी class चलाऊंगा, कमेंट करना।